आईए चलें GD Global School की ओर पढ़ेगा बच्चा बढ़ेगा बच्चा तरक्की करेगा आजमगढ जीडी Global School करतालपुर बाईपास आजमगढ सेवा करने का अवसर जरूर दें बच्चों का भविष से शवर जाएगा आप देख रहे हैं News 9 भारत रखे आपको सब से आगे नमस्कार आप देख रहे हैं News 9 भारत मैं हूँ आपके साथ अंजली चलिए रुख करते हैं खबरों की और हरिद्वार के देवपूरा चोकिसित भारत सिवासंग में दो दिवसी आईजित 6 आईएफ नेशनल कराटे चेंपियंशिप में गाजियाबाद उत्तर प्रदेश के खिलाणियों ने 690 पदग, 4 रजत व चार कास्य के साथ कुल 14 पदग जीत कर गाजियाबाद के साथ प्रद द्योकता का आईजन किया गया था जिसमें दो इवेंट कुमितेव काता का रखा गया था आशिहारा का राटेव CSAS पबलिक स्कूल के बारक खिलाडियों ने दोनों इवेंट में उत्तर प्रदेश का प्रदिद्रितों करते हुए प्रतिभाग किया सभी खिलाडों ने अप अध्यासिरवाष्त तनू सारवस्वत, प्रशांद सर्माव अमन शार्ष्वत ब्राज, मेडल जीतने वालों में, रिद्धी शर्मा, वरों राघवा, करण कुमार शामिल थे। इसके साथ ही काता इवेंट्स में गोल्ड मिडल, करन कुमार और ब्रांज मिडल रिधी शर्मा ने जीता है इसके साथ ही CSS पब्लिक स्कूल के PTI कोज सुमित शाक्या ने प्रतियुकता में टीम कोज के रूप में सामिल रहे खिलाडियों को मिडल जीतने के लिए उत्साहित किया प्रतियुकता को इंडियन स्पोर्ट्स फेडरेशन शिहान वसंत उपाध्यक्ष जी के द्वरा आयजित की गई थी प्रतियुकता में उत्तरप्रदेश के अलावा उत्तराखन दिल्ली महराश छतीजगर पंजाब वेस्ट बंगाल आज के लगवक्त तीन सो से ज़दा खिलाडियों ने प्रतिभाग किया था खिलाडियों को वापस गाजियाबाद लोटने पर संग के पता दिकारियों ने भब स्वागत किया साथ ही साथ खिलाडियों की उज्ज और भौश्य की कामना भी कि न्यूज नाइन भारत के लिए दीपक यादों की खास रिपोर्ट अभी के लिए फिलाल इतना ही काफी बने रहे हमाई साथ छोटी से बड़ी ख़बर जानने के लिए न्यूज नाइन भारत पर अब चाहूंगे जाज़त नमस्कार